प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब परिवार MRS Study में। तो डियर, यहाँ पे जैसा कि आपको पता है कि सिक्स सेमेस्टर में आपको एक इलेक्टिव पेपर पढ़ना होता है। तो इस इलेक्टिव पेपर में आपको जो है अपने अनुसार कोई भी चूज़ कर सकते हैं, सॉइल मैकेनिक्स वन, आपका कंक्रीट मटेरियल्स है ना, इस तरीके से और भी कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जिसमें से कोई एक सब्जेक्ट आपको जो है चूज करना होता है। तो ये कॉलेज के ऊपर या फिर आप के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा सब्जेक्ट चूज करना चाहते हैं। ठीक है, अलग-अलग कॉलेज में अलग-अलग सब्जेक्ट जो है चूज किए जाते हैं। तो यहाँ पे हमारे एक स्टूडेंट हैं जिन्होंने जो है हमारा जो नोट्स है वो हमारे ऐप से परचेज़ किया है और, और उन्हें जो है इधर मतलब कुछ दिन पहले ही जो है उन्हें मतलब इन्फॉर्मेशन मिला उनके कॉलेज के तरफ से कि आपको सिक्स सेमेस्टर में एक इलेक्टिव पेपर भी पढ़ना है। जबकि मैंने जो है स्टार्टिंग में ही जब शुरुआत हुई थी आपका सिक्स सेमेस्टर, उस समय मैंने एक सिलेबस का वीडियोज़ या कैसे सिक्स सेमेस्टर को तैयार करना है, कैसे आपको पढ़ना है, कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ने हैं, ऑलरेडी जो है मैंने बता दिया था, है ना। लेकिन होता है ना कि कई सारे लोग उस वीडियोस को देखते नहीं हैं, तो जिसके कारण से वो उन्हें पता नहीं चल पाया। तो सबसे पहले इसका सिलेबस आप देख लीजिए कि सिलेबस में आपको पढ़ना क्या-क्या है। तो कंस्टिट्यूएंट ऑफ मटेरियल, कौन-कौन से कंस्टिट्यूएंट्स होते हैं, तो सीमेंट, एग्रीगेट और एडमिक्सचर्स आपका यहाँ पे मेन कंस्टिट्यूएंट्स होता है और प्लस वाटर भी आपका होता है। और उसके बाद उसके प्रॉपर्टीज़, है ना, कंक्रीट के प्रॉपर्टीज़। अब कंक्रीट दो तरीके का मेनली होता है, एक फ्रेश कंक्रीट और एक हार्डन कंक्रीट। उसके बाद एग्रीगेट में रिसाइकल एग्रीगेट और लाइट वेट एग्रीगेट के बारे में आपको जानना है। कंस्ट्रक्शन एंड डेमोलिशंस में कैसे रिसाइकल एग्रीगेट का यूज कर सकते हैं, कैसे मतलब जो कंक्रीट ऑलरेडी यूज किया जा चुका है उसको दोबारा रीयूज कैसे करें, वो एम सैंड क्या होता है, फ्लाई ऐश इन कंक्रीट का यूज क्या है, कैसे यूज किया जाता है। इसके साथ ही साथ आपके अलग-अलग types of various types of concrete such as fibre reinforced concrete, आपका self compacting concrete, high performance concrete वगैरह के बारे में आपको जो है जानना है, यानी टाइप्स ऑफ वेरियस कंक्रीट के बारे में। इसके साथ ही आपका कैसे मिक्स करते हैं, कंक्रीट बनाते हैं। जैसे आपको पता होगा कि एम थर्टी फाइव या एम थर्टी तक तो आप आसानी से जो प्रोपोर्शंस होता है सीमेंट, एग्रीगेट और वाटर का यानी सैंड का, वो आप आसानी से बता सकते हैं। लेकिन उससे ऊपर जैसे ही आप बढ़ते हैं, एम थर्टी फाइव हो गया, एम फोर्टी हो गया, तो आप याद तो कर लेते हैं लेकिन उसको निकालने के लिए आपको मिक्स डिज़ाइन करना पड़ता है। तो उससे आप जो है अलग-अलग ग्रेड ऑफ कंक्रीट को जो है निकाल सकते हैं। तो ग्रेड ऑफ कंक्रीट का मिक्सिंग डिज़ाइन कैसे किया जाता है, कैसे कंक्रीट को हैंडलिंग और प्लेसमेंट किया जाता है, साथ ही इफ़ेक्ट ऑफ आपका vibrations of concrete, behaviour of concrete under various loading and environment, कौन-कौन से मेथड्स होते हैं अलग-अलग एग्रीगेट्स, मतलब जो कंक्रीट के कंस्टिट्यूएंट्स हैं या कंक्रीट का, का लिए कौन-कौन सा टेस्ट किया जाता है, चाहे वो लेबोरेटरी में हो चाहे वो फील्ड में हो, वो कौन-कौन से किए जाते हैं, ये आपको पढ़ने हैं, ये syllabus में आपको दिया गया है। अब इन syllabus के अनुसार आपको कौन-कौन से पॉइंट्स ज़्यादा ज़रूरी है, मैं छः वैसे टॉपिक बताऊंगा जो कि आपको पढ़ने हैं। अगर आप इन छः टॉपिक्स को पढ़ते हैं तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप 40 से 50 नंबर अपने सेमेस्टर में आराम से आप कवर कर लोगे। देखो यहाँ पे वो टॉपिक मैंने जो है यहाँ पे दे रखा है। पहला टॉपिक है constituents of material in concrete, यहाँ पे कर लेना है ना। तो आपका सीमेंट, एग्रीगेट और एडमिक्सचर्स और साथ ही वाटर। तो वाटर का तो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, एडमिक्सचर्स, एग्रीगेट और आपका जो है सीमेंट का यूजेस है, तो उसके बारे में आपको अलग-अलग कंस्टिट्यूएंट्स के बारे में आपको ध्यान रखना है। और इसी में आप जो है ग्रेड ऑफ कंक्रीट भी आप इसको में इंक्लूड कर सकते हो, है ना। Constituent of material in concrete में ही आप ग्रेड ऑफ कंक्रीट भी इंक्लूड कर सकते हो, जिसमें अलग-अलग वेरियस ग्रेड के बारे में आप जान सकते हो। ओके, उसके बाद दूसरा टॉपिक है properties of all types of concrete. जितने भी टाइप्स ऑफ कंक्रीट हैं, चाहे सेल्फ कॉम्पैक्टिंग कंक्रीट हो, है ना, या हाई परफॉर्मेंस कंक्रीट हो, या जिस तरीके का भी कंक्रीट हो, उसका प्रॉपर्टीज़ क्या होता है उसके बारे में जानना, है ना, प्लस उसका कहाँ पे यूज करते हैं, किस तरीके से यूज करते हैं वो। इसके अलावा types of concrete of various types, मतलब अलग अलग टाइप्स ऑफ कंक्रीट कौन-कौन से हैं उसके बारे में, मिक्स डिज़ाइन कैसे करते हैं ये। पांचवा टॉपिक है आपका हैंडलिंग एंड प्लेसिंग कैसे किया जाता है कंक्रीट का। और छठा टॉपिक आपके पास यहाँ पे है लाइट वेट एग्रीगेट और रिसाइकल्ड एग्रीगेट क्या होता है उसके बारे में और कैसे उसको जो है हम लोग यूज़ करते हैं वो। Method for testing concrete properties और कंस्टिट्यूएंट्स इसके बारे में आपको यहाँ पे जो है है। तो ये टोटल सात टॉपिक मैंने जो यहाँ पे दे रखा है, ये सात टॉपिक अगर आप पढ़ लेते हैं तो डेफिनेटली आप अपने Semester Exam में 50 नंबर तक क्वेश्चंस को बना सकते हैं। जब आप 50 नंबर तक अटेंड कर लेंगे तो डेफिनेटली आपका 30 नंबर 40 नंबर तो आराम से आ जाएगा। यानी पास होने के लिए ये सात टॉपिक काफ़ी है। बाकी अगर आप और ज़्यादा डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो जो syllabus मैंने बताया उन syllabus के अनुसार पढ़ सकते हो। बाकी इलेक्टिव पेपर का अगर आप नोट्स चाहते हो कंक्रीट मटेरियल का, तो उसका ऑलरेडी जो है मैंने अपने ऐप Engineer Plus पेड डाल रखा है, है ना। वहाँ पे जैसे ही आप नोट्स लोगे सिक्स सेमेस्टर का तो उसमें इलेक्टिव पेपर के नाम से एक फ़ोल्डर होगा, उस फोल्डर में आपको सॉइल मैकेनिक्स वन और कंक्रीट मटेरियल ये दो सब्जेक्ट का जो है वहाँ पे आपको मिल जाएगा। ओके, तो ये आपका यहाँ पे दिया गया है। अब देख लेते हैं पेपर की क्वेश्चंस किस तरीके से आपका जो है एग्ज़ाम में पूछता है। तो ये देखो यहाँ पे आपका जो है सिक्स सेमेस्टर का पेपर आपके पास है, जो कि 2022 में जो एग्ज़ाम हुआ था उसका। तो यहाँ पे आप कंक्रीट मटेरियल्स देख सकते हो, तो क्या क्वेश्चन पूछा था वो आप देखो। तो यहाँ पे आपको तो पता है कि पहला क्वेश्चन जो कि कंपलसरी होता है, जिसमें से 10 ऑब्जेक्टिव्स में से आपको सात बनाने रहते हैं, चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो, वन लाइनर हो, है ना, आपका फिल इन द ब्लैंक्स हो, कोई किसी भी टाइप्स में आपका हो सकता है। तो यहाँ पे आपको वन लाइनर आप यहाँ पे क्वेश्चन देख सकते हो। मैं यहाँ पे आंसर अभी नहीं बताने वाला हूँ, एक अनदर वीडियोस में आपको बता दूँगा कि क्या क्वेश्चन है और उसका आंसर क्या हो सकता है, है ना। वैसे मैंने नोट्स में ऑलरेडी सॉल्यूशन दे रखा है, अगर वहाँ पे सॉल्यूशन अगर नहीं होगा तो आप हमें जो है अपडेट कर सकते हो, आपको जो मैं सॉल्यूशंस बाद में प्रोवाइड कर दूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कंक्रीट का कोफिशिएंट है ना, अलग-अलग कौन सा टाइप्स, यहाँ पे जैसे एग्जाम क्वेश्चन दिया गया है which one of the following is not light weight concrete. अगर लाइट वेट कंक्रीट के बारे में आप पढ़ लेंगे तो आपको पता रहेगा कि कौन सा जो है लाइट वेट कंक्रीट नहीं है चार में से, है ना। तो यहाँ पे इस तरीके का, या फाइबर रेनफोर्स कंक्रीट का यूज कहाँ पे करते हैं, हाई स्ट्रेंथ कंक्रीट का डिफाइन प्योरली बेसिस क्या होता है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख पाओगे। इसके साथ ही आप अगर सब्जेक्टिव में देखो तो हाई परफॉर्मेंस कंक्रीट कैसे बनता है, है ना, हाई स्ट्रेंथ कंक्रीट और हाई परफॉर्मेंस कंक्रीट में क्या डिफरेंस है। उसके अलावा क्वेश्चंस आपका पूछा गया है कि रिसाइकल्ड एग्रीगेट क्या है, कैसे रिसाइकल्ड एग्रीगेट का यूज करते हैं सस्टेनेबल कंस्ट्रक्शंस के लिए, है ना। जो मैंने बोला, जो टॉपिक मैंने बोला वही दिया है। वेरियस टाइप्स ऑफ टेस्ट के बारे में आपको जानना है कि सीमेंट पे कैसे किया जाता है और किसी तीन टेस्ट को जो है आपको प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन करना है। लाइट वेट एग्रीगेट क्या होता है और कैसे बनता है, साथ ही साथ advantage of light weight aggregate क्या है। तो जो सात टॉपिक मैंने दिया है उन सात टॉपिक में से आपका अच्छा खासा क्वेश्चन जो है यहाँ पे आपका मैच करेगा और आप उसको जो है आसानी से आप बना पाओगे। उम्मीद करते हैं कि ये चीज़ें आपको समझ में आया हो। अगर फिर भी कोई डाउट्स रहता है, कोई कन्फ्यूजन रहता है तो आप हमें ज़रूर बताना ताकि आपको प्रॉपर तरीके से आपका हेल्प किया जा सके। Okay, thank you.